Welcome student, client side Java scripting में हम लोग आए हैं सेकंड यूनिट पे। जैसा कि आपको पहले बताया, ये यूनिट हम लोग तीन पार्ट में पढ़ेंगे। पहला पार्ट एरे, दूसरा फंक्शन और तीसरा स्ट्रिंग। तो आज का ये वीडियो लेक्चर हमारा है फंक्शन इन जावास्क्रिप्ट पे। तो आइए आज के इस वीडियो लेक्चर के हम लोग लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स पहले डिसाइड करते हैं। आज हम लोग देखेंगे what is function, फिर फंक्शन को विथ एंड विदाउट आर्ग्यूमेंट किस तरह से हम लोग बनाएंगे। नेक्स्ट हम लोग थर्ड पॉइंट देखने वाले हैं, how to call function from H T M L form और returning the value of function. तो बड़ा आसान सा और छोटा वीडियो लेक्चर होने वाला है, आपको ध्यान देना है। जैसा कि पिछली बार भी बताया, एरे में क्वेश्चन और फंक्शन पे हमेशा आपको चार से आठ मार्क के क्वेश्चन मिलते हैं। तो इंपॉर्टेंट कंटेंट और यूनिट है, तो आप ध्यान दीजिए। सबसे पहले हम लोग देखेंगे what is function. Function is a block of code to achieve a specific task. ठीक है मित्रों, तो फंक्शन क्या होता है? सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन हम लोग लिखते हैं कहीं और, किसी और जगह, elsewhere, and frequently call by main program या कॉलिंग का हम लोग उसको कर सकते हैं। अब ये क्वेश्चन आता है कि why we are using function. तो कोई रिपीटेटिव कोड है, अगर उसे आपको बार-बार लिखना पड़े तो आपके कोड लेंथ बढ़ सकती है। अगर उसको शॉर्ट रखना है आपको कोड लेंथ को, और फ्रिक्वेंटली कॉल प्रोग्राम है उसको बार-बार यूज करना है, तो हम लोग वहाँ पे इस्तेमाल करेंगे फंक्शन। तो डेफिनेशन हुआ और रिक्वायरमेंट हुई। डेफिनेशन क्या है? It is a block of code written to achieve a specific task. क्यों बनाते हैं? ताकि हमारी कोड लेंथ रिड्यूस रहे और रिपीटेटिव कोई कोड है तो उसको एक जगह रख के हम लोग फ्रिक्वेंटली कॉल कर सकते हैं। दूसरा कि it is easy to find bugs. अगर फिक्स करना है आपको, कोई बग है, कोई एरर है, तो because of function ही आसानी से होती है। और तीसरा इसका बेनिफिट है, it, uh, increase the modularity of your project. जो भी आप सॉफ्टवेयर बना रहे हो उसकी मॉड्यूलरिटी आपकी इंक्रीज हो जाती है। प्रोग्राम को अलग-अलग पार्ट में हम लोग डेवलप कर सकते हैं। ठीक है, तो ये डेफिनेशन और उसकी नेसेसिटी हुई। अब हम लोग देखेंगे कि जावास्क्रिप्ट में फंक्शन के कौन से टाइप है। तो हमेशा की तरह inbuilt and user defined programming language में अब तक हम लोग देखें तो इनबिल्ट को हम लोग यहाँ पे बोलते हैं इंट्रिंसिक। जैसा कि एरे में भी आपने देखा दो, दो वहाँ पे आपके, अ, ये थे, अ, मेथड्स, अ, जैसा सॉर्ट है, कॉन्कैटिनेट या ज्वाइन है, तो इन मेथड्स को हम लोग बोलते हैं इंट्रिंसिक मेथड। मैथ में आपका है स्क्वायर रूट निकालना है, ठीक है, तो मिनिमम मैक्सिमम, तो जो भी ऑब्जेक्ट के साथ में जावा का जावा स्क्रिप्टिंग इंजन ने आपको इनबिल्ट प्रोवाइड किए मेथड्स, उनको हम लोग बोलते हैं इंट्रिंसिक मेथड्स। तो आज के हमारे टॉपिक का रिक्वायरमेंट है, हम लोग देखने वाले फंक्शन, वो भी कौन से, यूजर डिफाइंड फंक्शंस। तो यूजर डिफाइंड फंक्शन के लिए जो सिंटैक्स है दोस्तों वो यहाँ पे दिया है कि आपको क्या लिखना है। सबसे पहले फंक्शन नाम का कीवर्ड, हम लोगों को जो सी सी पी पी या जावा की हैबिट है प्रोग्राम लिखने की, फ़ंक्शन की, तो हम लोग सबसे पहले लिखते हैं रिटर्न टाइप। लेकिन जावास्क्रिप्ट में आपको रिटर्न टाइप नहीं मेंशन करना है। जैसा एरे में बताया था कि वहाँ साइज नहीं मेंशन करना है, जावास्क्रिप्ट में फ़ंक्शन लिखते वक्त आपको रिटर्न टाइप नहीं लिखना है, तो केवल फ़ंक्शन नाम का कीवर्ड देना है। फ़ंक्शन नाम का कीवर्ड, उसके बाद में फ़ंक्शन नेम, जैसा कि हमेशा हम लोग देते हैं। और फिर अगर कोई आर्ग्यूमेंट लिस्ट है तो वो आपको बताना है, और फिर ओपनिंग और क्लोजिंग। तो ओपनिंग क्लोजिंग ये जो करली ब्रेसेस हैं ये डिफाइन करती है बॉडी ऑफ फ़ंक्शन, और ये फ़ंक्शन नेम और आर्ग्यूमेंट ये तीनों पार्ट मिलके बनते हैं फ़ंक्शन हेड। ठीक है दोस्तों, सिंटैक्स क्लियर है, रिटर्न टाइप नहीं देना है, फ़ंक्शन कीवर्ड का इस्तेमाल करना है। अब फ़ंक्शन नेम में क्या क्या है, रूल जो है आपको कि फ़ंक्शन का अगर कोई नेम सेट करना है तो आप लोग क्या इस्तेमाल कर सकते हो। आप लोग अल्फ़ाबेट्स यानी लेटर्स, डिजिट, अंडरस्कोर साइन या फिर डॉलर साइन का भी इस्तेमाल कर सकते हो किसी फ़ंक्शन का नाम लिखने के लिए। ठीक है, जैसा यहाँ एक एग्जाम्पल मैंने बताया है, एग्जाम्पल हमने लिखा है फ़ंक्शन शो। जावास्क्रिप्ट में अगर आपको ये शो नाम का फ़ंक्शन बनाना है तो हम लोग क्या लिखेंगे, पहले कीवर्ड फ़ंक्शन, कीवर्ड है इसलिए सारे कैरेक्टर यहाँ स्मॉल है, एफ भी स्मॉल है। ठीक है, तो फ़ंक्शन शो, कोई आर्ग्यूमेंट नहीं, ओपनिंग और क्लोजिंग ब्रेसेस के बीच में मैंने एक मैसेज डिस्प्ले किया, वेलकम टू प्रोग्रामिंग लैब. ठीक है दोस्तों, अब आगे हम लोग थोड़ा सा चलते हैं जहाँ पे हम लोग देखेंगे फ़ंक्शन विथ और विदाउट आर्ग्यूमेंट किस तरह से होता है। तो फ़ंक्शन विदाउट आर्ग्यूमेंट आपको बनाना है, जैसे यहाँ मैंने एक ऐड नाम का फ़ंक्शन बनाया, तो पहले फ़ंक्शन कीवर्ड लिखना है, फिर ऐड विदाउट आर्ग्यूमेंट है, जो भी हमने ओपनिंग बॉडी बनाई उसके अंदर वेरिएबल डिक्लेयर किए, एडिशन ऑफ वेरिएबल करने के बाद में रिजल्ट स्टोर किया और इसको हमने डिस्प्ले किया। ठीक है, विथ आर्ग्यूमेंट है तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे आर्ग्यूमेंट। अब यहाँ पे भी दोस्तों ध्यान दो कि आपको यहाँ पर वेरिएबल का आर्ग्यूमेंट का डेटा टाइप मेंशन नहीं करना। विथ आर्ग्यूमेंट और विथ रिटर्न टाइप ये फ़ंक्शन हमने लिखा, तो यहाँ डेटा टाइप हमने कहीं मेंशन नहीं किया, ना रिटर्न टाइप मेंशन किया है ना डेटा टाइप। तो बहुत आसान सा है फ़ंक्शन को लिखना। अब हम थोड़ा सा डिटेल जाके देखते हैं कि इसको अगर एक कंप्लीट प्रोग्राम में कन्वर्ट करना रहा तो यही प्रोग्राम हम लोग किस तरह से लिख सकते हैं। तो नोटपैड एडिटर ओपन करेंगे, सबसे पहले हम लोग लिखेंगे डॉक टाइप एच और उसके बाद में हम लोग लिखेंगे एच टी एम एल टैग। ठीक है, अब आपको फ़ंक्शन लिखना है, यूजर डिफाइंड फ़ंक्शन। तो दोस्तों यहाँ पर आपके एच टी एम एल के दो पार्ट होने चाहिए, एच टी एम एल प्रोग्राम के दो पार्ट्स होने चाहिए, एक स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है। पहला पार्ट होगा हेड, जहाँ पर हम लोग फ़ंक्शन को डिफाइन करेंगे, और दूसरा पार्ट होगा बॉडी, जहाँ पर हम लोग फ़ंक्शन को कॉल करेंगे।
ठीक है, तो यहाँ पे दो पार्ट हम लोगों ने अपने एच टी एम एल पेज के बनाए। एच टी एम एल पेज बनाने के लिए हम लोगों ने पहले एच टी एम एल टैग लिखा, फिर उसमें दो पार्ट बनाए, head part and body part. तो फंक्शन की डेफिनेशन कहाँ होगी? हेड पार्ट में, और उसका कॉलिंग आपको जो करना है वो कहाँ पे होगा? बॉडी टैग में। तो यहाँ पर हेड पार्ट में हम लोग लिखेंगे, फंक्शन को डिफाइन करेंगे। तो शुरुआत होगी इसकी फंक्शन कीवर्ड से। जो भी आपको फंक्शन का नाम रखना है वो आप रख सकते हो। विथ आर्ग्यूमेंट देना है तो विथ आर्ग्यूमेंट, विदाउट आर्ग्यूमेंट देना है तो विदाउट आर्ग्यूमेंट। आप लोग वेरिएबल डिक्लेयर अगर यहाँ करना है तो ये हम लोग करेंगे with value ten comma B with value twenty. अब इसको हम लोग डिस्प्ले करेंगे सी में, या सीधे आप लोग डिस्प्ले में भी डाल सकते हो। तो यहाँ पे हम सीधे डिस्प्ले करेंगे, डॉक्यूमेंट डॉट राइट कर सकते हो, या अलर्ट से भी आप लोग अपना मैसेज डिस्प्ले कर सकते हो। तो यहाँ हम लोग पहले कौन एडिशन कर लेंगे, ए प्लस बी। यहाँ पे हमने प्रायोरिटी चेंज की है और यहाँ पे हम लोग मैसेज भी दे देंगे एडिशन। तो इस तरह से हमने दोस्तों यहाँ पर हेड सेक्शन में फंक्शन को डिफाइन किया है। फंक्शन डिफाइन किया है ना, फंक्शन का हमने हेड लिखा और उसकी बॉडी। अब हम लोग फंक्शन को कॉल करेंगे। तो एच टी एम एल फॉर्म से जब आपको उसको कॉल करना है तो यहाँ पे आपको टैग लिखना जरूरी है, स्क्रिप्ट। पहले भी लेक्चर वीडियो में, पहले भी यूनिट में मैं आपको बता चुका हूँ कि हम लोग जावास्क्रिप्ट को जब एच टी एम एल के साथ में एम्बेड करना है या कॉल करना है तो हम लोग स्क्रिप्ट टैग का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, और यहाँ पर मुझे ये फंक्शन ऐड कॉल करना है, सम फंक्शन कॉल करना है, तो मैं सिंपली लिखूंगा सम। हो गया दोस्तों यहाँ पर हमारा एक आसान सा प्रोग्राम जावास्क्रिप्ट का। अब इस प्रोग्राम को हम लोग सेव करेंगे एज ए एच टी एम एल और माउस से जाकर वहाँ पे डबल क्लिक करेंगे जहाँ पे भी हमने इसको स्टोर किया, तो वेब ब्राउजर में से हमारा ये वेब पेज लॉन्च होगा जहाँ पे हमें एडिशन मैसेज डिस्प्ले आएगा, एडिशन थर्टी, इस तरह का मैसेज हमको डिस्प्ले पे आएगा। तो याद रखना है, फंक्शन जब भी हम लोग इस्तेमाल करेंगे तो हमारे वेब पेज के दो पार्ट बनाएंगे। हेड पार्ट में हम लोग हमारा फंक्शन डिफाइन करेंगे और बॉडी में उसको हम कॉल करेंगे। ये हो गया आपका कॉलिंग साइड, ठीक है। और ये जो पोर्शन है हेड, ये आपका है डेफिनेशन साइड, जहां पे आपने फंक्शन को डिफाइन किया है। इतना आसान से हम लोग इसको बॉडी में भी कर सकते हैं, फंक्शन का डेफिनेशन और कॉलिंग, लेकिन सेपरेट रहा तो हम लोग हमारे लिए ज़्यादा कन्वीनियंट है, हम लोग इसको आसानी से कर सकते हैं। हम लोग अपने टॉपिक पे चलेंगे। टॉपिक हम लोगों का था function with argument and without argument. तो ये आपका विदाउट आर्ग्यूमेंट, विथ आर्ग्यूमेंट में हम लोग आर्ग्यूमेंट स्पेसिफाई कर सकते हैं, सिर्फ उनका कोई डेटा टाइप मेंशन नहीं करना है।
आगे हम लोग देखेंगे दोस्तों कि किस तरह से हम लोग कॉल कर सकते हैं फ़ंक्शन को फ्रॉम एचटीएमएल। बहुत आसान सा तरीका, जैसा मैंने आपको, आपको बताया था, यहाँ पे एक एग्जांपल भी है। आप लोग आपके एचटीएमएल फाइल के दो पार्ट बनाओ, एक हेड सेक्शन होगा और दूसरा बॉडी। हेड सेक्शन के अंदर हम लोगों ने फ़ंक्शन को डिफाइन किया है और बॉडी सेक्शन में हमने फ़ंक्शन को कॉल किया है। अभी मैंने जैसा आपको नोटपैड एडिटर में बताया भी था। इसी तरह से हम लोग विथ आर्ग्यूमेंट और रिटर्न टाइप भी फ़ंक्शन को डिफाइन कर सकते हैं, जैसा यहाँ पर किया मैंने कॉलिंग साइड से। यहाँ पर हमने कर्सर पर ध्यान दो दोस्तों, यहाँ पे ऐड नाम का फ़ंक्शन हमने कॉल किया है। ठीक है, कॉल करते वक्त मैंने यहाँ पे वैल्यू पास की है टेन एंड ट्वेंटी। पहले एग्जांपल में ये वैल्यू हमने फ़ंक्शन के अंदर दी थी, लेकिन अब यहाँ पर हमने इस वैल्यू को बॉडी में, एचटीएमएल के बॉडी में, कॉलिंग साइड में दी है। ये वैल्यू पास होगी ए और बी में, एडिशन जो भी है वो रिटर्न करेगा फिर से कॉलिंग साइड पे। तो सी की वैल्यू रिटर्न आएगी यहाँ पर बॉडी सेक्शन में और वो स्टोर करेगी, इनिशियलाइज करेगी एक्स को। बाद में जो भी वैल्यू ऑफ एक्स है वो यहाँ पर डिस्प्ले पे आएगा। ठीक है दोस्तों, तो इसी तरह से बड़े आसानी से हम लोग एचटीएमएल में अपने फ़ंक्शन को कॉल भी कर सकते हैं। तो ये आज का हमारा सेक्शन था जिसमें हमने देखा function. Function is a block of code written to achieve specific task. Function को हम लोग यहाँ जावास्क्रिप्ट में दो तरीके से देखते हैं, इंट्रिंसिक और यूजर डिफाइन। इंट्रिंसिक यानी इनबिल्ट, जैसे कि मैथ के हुए या फिर स्ट्रिंग के हुए, इस तरह के, या एरे के फ़ंक्शंस हुए जो हम लोगों ने पिछले वीडियोस में देखे, तो वो सारे इंट्रिंसिक थे। आज हमने देखा किस तरह से हम यूजर डिफाइन फ़ंक्शन बनाएँगे। तो यूजर डिफाइन फ़ंक्शन बनाते वक्त फ़ंक्शन कीवर्ड का इस्तेमाल करना है, फ़ंक्शन नेम, अगर कोई आर्ग्यूमेंट है तो वो, और बॉडी। ठीक है, तो विथ एंड विदाउट आर्ग्यूमेंट हम लोग फ़ंक्शन बना सकते हैं। फिर कॉलिंग, एचटीएमएल से आपको अगर पेज में कॉल करना है तो बॉडी सेक्शन में आप कॉलिंग करो और हेड सेक्शन में एचटीएमएल के आप फ़ंक्शन को डिफाइन करो। तो इस तरह से हम लोग करते हैं। रिटर्निंग वैल्यू में भी हमने देखा कॉलिंग साइड में आप लोग वैल्यू रिटर्न करते हो। आपको यहाँ पे कभी भी डेटा टाइप का इस्तेमाल नहीं करना है, फ़ंक्शन रिटर्न टाइप में भी नहीं और आर्ग्यूमेंट टाइप में भी नहीं। फाइनल स्लाइड पे आ गए हम दोस्तों। यहाँ पर दो आपको असाइनमेंट क्वेश्चन दिए, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू ये सारे ही क्वेश्चन बहुत ज़रूरी है, तो आप इसको ध्यान से सॉल्व करिए। अगर कोई डिफिकल्टी रही तो आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप में या चैट ग्रुप के अंदर आप लोग मैसेज भेजकर क्वेश्चन पूछ भी सकते हो। तो ये क्वेश्चंस आपको सॉल्व करना है आपकी असाइनमेंट कॉपी में, और फिर वो स्कैन पीडीएफ आपको जो गूगल फॉर्म मैंने प्रोवाइड किया है आपके व्हाट्सएप ग्रुप पर, वहाँ पर स्कैन करके उसे अपलोड करना है। ये सारे ही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे हुए हैं, ऐसे क्वेश्चंस मैंने यहाँ कलेक्ट किए, इनको आपको सॉल्व करना है। ठीक है दोस्तों, अगले वीडियो में मिलेंगे जहाँ पे हम लोग देखेंगे स्ट्रिंग। तब तक के लिए गुड बाय।